मध्या विद्दुचेल को समझने के यह ऐसे संदो कि जैसे मैं बोल रहा हूं तो मैं आवाज क्रीयेट कर रहा हूं तो मैं सोट हो गया तो अब तो प्रोड है आवाज का मैं स्रोग हो और यह आवाज जहां तक जा रही है मतलब कहां तक मेरी आवाज सुनी जा सकती है कोई परसन अगर जाए यहां से दूर तो इसको जहां तक मेरी आवाज सुनाई देगी वहां तक मेरी आवाज के पहुंच रही है वाया ट्रेवलिंग इता एयर सावन वेज के रूप में थानिकलंग के रूप में चलते हुए आवाज का एक जगा के दूस्तर जगार जाना भुतर तो अवाज जहां तक जाएगी वहां सक चारो और जाएगी तो जहां तक आवाज जाएगी, वहां तक आवाज का छेतर होगा अगुरु सहीवाद आवाज का छेतर होना मतलब आवाज को सुना जाना तो जहां तक मेरी आवाज सुनी जाएगी, वहां तक मेरी आवाज का छेतर होगा कि इसी तरह जिस तरह आवाज को सुन कर नहीं और अगर और तक नहीं करें बहुंद सुनाए देना बंग हो जाए जहां तरह मीरी आवाज पहुंचे उसके बात वा रहे ही या जहां पर किर इस ना पहुंचे उसको बोलते हैं अनन्ड क्या बोलते हैं उसको क्या प्रोपे है आनद इंफिनिटी इंफिनिटी इस दैट प्लेश वेर दा इफेक्ट इस जीरो यालि आनद हुआ छेटर है जहां पर आवाज नहीं पहुँच रही और यह भी जाना है यह आनद पर नहीं होगा बहुत दूर नहीं होगा अगा मैं बोल रहा हूँ तो कुछ दूरी तक भी आवाज जाएगी उसके बाद लगभग 500-200 मीटर के बाद मेरी आवाज सुनाई नहीं देगी तो जहां पर मेरी आवाज सुनाई नहीं देगी वो मेरी आवाज का अनद होगा मतलब उसके बाद मेरी आवाज का कोई प्रभव नहीं है तो आवाज का एक नेश्चिब डायरा होता है उस बोलने वाले परसंद के चारो और जहां तो आवाज जाएगी वह आवाज का छेतर है जहां आवाज नहीं पहुंचेगी वह अनद्र इसी तरह से अगर मैं कोई आव ब्लस क्यू और यह पता करना चाहूं कि इस आवेच का छेत इसके चारो और कहा तक है तो वह किसी आवेच का प्रभव प्रभव हैं जैसे आवाज का जो छेत्र है प्रभव है किसी की आवाज को आप सुन के मैं चालते कि वहां तब पहुच रही है या नहीं मौच रही है उसी तरह किसी एक आवेज का ब्रभाव किसी बिंदू पर पहुच रहा है या नहीं मौच रहा है इसको पता करने के लिए आप हमेज़ा यहां पर इस आवेज रखेंगे और चुकि ये परिचर करने के लिए रखा लिया है, इसलिए इसको बोलेगे परिचर आभीस, क्या बोलेगे साथावेज को परिचर आभीस, परिचर आभीस आध यहाँ तो प्लस Q लगेगा या तो बल नहीं लगेगा, तो यह वाला प्लस Q के पास है यह वाला प्लस Q नाट तो इसके बन लगे है अगर बन लग गया प्लस प्लस को प्रसिक्न करता हाथ जाने हैं तो अगर वाल आवेश यहांबर बन लगा नाग तो यहां फर seven Sinanak ha यहां विर्दुट छेतर है और यहां विल्दुट छेतर है तो यानि किसी आवेज का विल्दुट छेतर बात नहीं कुछ विल्दुट छेतर उसके चारों का वह इलाका होता है किसी आवेज का विद्धु छेद्र उसके चारो रोटा वहा इलाखा होता है जहां कर किसी दूसरे परिछड आवेज पर बन मेंतूर किया जा सके यहनि अगर इस परिछड आवेज को आप पढ़ी रखते हैं और उस पर बन लगता है तो वो जो बन लगा वो इस बात का संकीतार है कि वहाँ पर विद्धु छेद्र है अगर बन ना लगे तो विद्धु छेद्र जीड़ो है अगर बन लगे तो वहाँ विद्धु छेद्र है अगर बन जादा लगे तो विद्धु छेद्र जादा है अगर बल कम लगे तो विदू छेतर कम है बात न करो भाई बात न करो अवाज न करो माइक बद करो माइक बद करो माइक बद करो यहाँ देखो साउड बद करो यहाँ देखो A पर कोई प्लस क्यों अब इस रखता है हमको इससे दूर किसी बिदू है या नहीं इस आवेश का व्रभव यहां पर है या नहीं तो अपने मन से यह आपको यहां पर और यहां पर प्लस यू नाट इसको आप यहां रखेंगे अगर इसके बल लग गया तो यह विद्धू उच्छे नहीं है तो यह विद्धू इसको बीच के दूरी अगर बढ़ाई जाए तो बल क्या हुता है घड़ता है कि घड़ता है तो अगर मैं कि सावेश दूर चलता चला जाओ लगा माने यहां बढ़ गया अगर आप दूर चलते चले जा रहा है तो बल घड़ते का और घड़ता होगा तो जहां पर बल जीड़ता हो जाए घड़ता है जहां पर पर रिच्छड आवेश पर लगने वाला क्यों आड़ लगने वाला बल जीरो हो जाए वो हमारे लिए अनत होगा इस आवेश के लिए वह अनत हो जायएगा जहां पर बल जीरो हो जाए तो विल्दुद छेतर क्या होता है पहले के समझो पहले इसको जरूर समझो विल्दुद छेतर किसी आवेज का होता है किसका होता है जैसे आवाज किसकी होती है किसी परसन की किसी लिविंग लींग की कोई आवाज होती है और वो आवाज जहां तक सुनी जाते के वहां पर आ बं लगे जहां तर परिछर आवेज पर बल लगे वहां तर उसका विदुट छेटर है और जब बल हटते घरते जीरो हो जाए तो जान लो वही पर आनंथ है यानि कितना है जीरो पिर अगर जीरो कि अगर फिल्डू हो गया तो अगर आप धान दें तो बल को मैं इतने दिन से आपके रिवाद चाटता हूँ कि अब बल का मान बताओ बल का मान बताओ उसका कारण यही था कि विल्दुच्छे भले नी यह अलग विल्दुच्छ राती है यह कोई दूसरी कुछ कर वांटी है लगी कुलाद का नियम मैं इ विल्दुच्छ का बल से सीधा रिलिशन है तो अब आपको समय के आगया होगा कि अगर आपको बल आ गया है तो अगर आपको बल आ गया है तो आप जान लिए आपको विल्दुच्छ की समझ में बहुत आसानी से आएगा तो विल्दुच्छ क्या होता है किसी आवेस का हो पुर्प जोनदा हूं जरू होता है कि अनक की है लाद है कि दूरी जहां पर आनक होले गsters आप 206 अससुनल पुर जों बनाख़ होता है उसनी अनक हुझा तो सब्सक्राइब और लॉस्क्ताइब मैपने ल relatively सी था शेपे लोगाने तो एक तीन चार पांट चेरी से शूंग दर चलिने के बाद ही आपको में तो ब्ल गमान जीरो है यानि इसके बहुत दूर का पास में होता है और आवेज जादा है तो उसका अनन्द बहुत दूर होता है यह वाद समझ के आई लोग देखिए लोग अपने दिवाब ही आइडिया बना लेते हैं यह अनत माने बहुत दूर बहुत बढ़ा पर यहां पर अनत का मतलब है इस आवेश से इतना दूर चले जाए जहां बंचीन हो जाए वो रुसाइबार अगर ही आवेश खुद बहुत कम है तो यह बहुत कम चले के बाद ही अनत कि अवेश से बहुत दूर होगा अगर अवेश ज्यादा है तो अगर अवेस आवेश कब होगा यह बास में क्याई है तो विदूदूच्षेटर ने प्रभाव है, विदूदूच्षेटर किसका होता है, कौन से, कौन सी चीज का विदूच्षेटर होता है यह नहीं परिचळावेश को रखता परिच्ट आवेज को रखें, परिच्ट के नाट का नेचर हमेसा धन, हमेसा धन, कभी भी आप परिच्ट आवेज को रिड़ लेगा तब लेगें, हमेसा प्लस कम है कि आप देखिए प्रेट के लिए लगभाग जीड़ों है तो परिच्छर आवेज का मान वहुत कम होता है परिच्छर आवेज का उप्यों किसी बिदू पर बिदू छेट्र है या नहीं यह पता कंडे के लिए किया जाता है क्या यह बात क्लियर है क्या इस निदिया में वो परिच्छ आवेज व्हुत कि लिया है थे अब अमेरिका यह उसमें पर इसको माइस लिया तो प्राप्रम क्या आएगी ये वारा जो प्रावेज है यह प्लस ही है इंडिया में इंडिया में प्लस को क्या करेगा कि यह वाला प्रिच्छा आवेज इंडिया के हैं तो इसको प्रतिकर्शित करेगा जिसा इधर आए और जिदर बन की दिशा होती है उधर ही निदू छेटरी की दिशा होती है वोड़ो इंडिया में जिसा किदर आई इंडिया में जिसा आई अब मालों कोई अब इंकम पढ़ रहा है और उसके फरिच्छा आवे माइनस में लिए हां ठीक प्लस से आखर्फिक होगा भाई यह वाना प्लस है ना यह मालास को आखर्फिक करेगा तो इंडिया में लोग बोलेगे कि प्लस को में का विस्थ्व बी पर छेटरी डाई होन है अव्यका में बोलेगे बाई हून है तो इसको अंतराष्टी मानक बना दिया गया है अंतराष्टी मानक बनाने का मतलब पूरे वर्ड में कहीं पर भी कोई भी पढ़े वो प्लस ही लेगा ताकि हर बार कालिकुलेशन से एक ही वेलू आए रहा है कोई विवाद नहों इसमें अमिता प्लस जैसे देखो तुम लोग कि इन्टरमेंशनल युटाप युराइड चुम्हक्टी पढ़ते हो ना अगर बना कि अधि मेत एक कारवन है तो उस तो अधि बोलते हो ना आधि और दो कारवाय तो तो अगर और कारवन हो गया तो एक बोलते तो आई से क्यों वह पूर रहा है और को बाद्यचेस में यह कार्बन को क्रोब ओल नहीं तो उसा प्लाइब और सब्सक्राइब हो ना वहीं को इन लिए लागे है जिए और हुझ है दो समझ में सबको जो कर रहा है अगला वाला वहीं समझे इसलिए प्लस लेते हैं कि बाद समझ प्याइए हाँ तो देखो परिच्छन आवेत समयरा पुछ चीजे जान लो परिच्छन आवेशिकां सिम्पल होगा अविए फ्लस फ्लस नाट फॉट दे रहा हूं यह वे सा उख्लास भार उसका इसका उन्हमलो होगा और इसका आन इक वान बहुत ज्यादा कम होता है लगबग 0 होता है लेकिन 0 नहीं होता है इक्जैक 0 नहीं होता है लेकिन ये खुद अपनी वैलू बहुत कम होती है ये बाद समझे आई खी